Welcome back friends, ये हमारी video number 50 class twelfth computer science with Python series के लिए, और हम डिस्कस कर रहे थे chapter number 9 StructuredQueryLanguage या सिंपली SQL को। और इस चैप्टर की प्रीवियस वीडियो में हमने स्टार्ट किया था डीडीएल कमांड्स को, जहाँ पे हमने देखा था एक टेबल को कैसे क्रिएट करते हैं और कैसे हम टेबल में कॉन्स्टेंट्स या कंडीशंस को अप्लाई करते हैं। और इस वीडियो में हम समझेंगे कि कैसे हम एक, अगर हमने ऑलरेडी एक टेबल को क्रिएट कर लिया है, देन अगर उसमें हमने कोई मॉडिफिकेशन करना है, कोई चीज़ ऑल्टर करनी है या चेंज करनी है, तो हम कैसे करते हैं। एंड देन हम देखेंगे कि ऑलरेडी अगर कोई टेबल एग्जिस्ट करती है तो उससे एक नई टेबल हम कैसे क्रिएट कर सकते हैं। तो स्टार्ट करते हैं, यहाँ पे भी हम डिस्कस करेंगे डीडीएल कमांड्स को, यानी कि ऑलरेडी अगर टेबल एग्जिस्ट करती है तो उसमें कैसे हम चेंज करते हैं उसका, अगर आपने किसी कॉलम का नेम चेंज करना है, डेटा टाइप चेंज करना है, कोई नया कॉलम ऐड करना है, तो वो सब हम यहाँ पे सीखने वाले हैं। तो सबसे पहले एक रफ टेबल हम यहाँ पे ले लेते हैं जिसको हम चेंज करेंगे। तो मान लेते हैं हमारा जो, हमारी जो टेबल है उसमें आपका नेम होगा, उसमें रोल नंबर होगा, या सिंपली उसमें मार्क्स हैं, या आपका ग्रेड है। तो ये चार कॉलम हमने ले लिए। और जो हमारी टेबल है, मान लेते हैं इसका जो नेम हमारा बनने वाला है, नेम होगा क्लास ट्वेल्थ, और ये होगी आपका स्कूल नाम के डेटाबेस के अंदर। तो वैसे तो डेटाबेस क्रिएट करना ऑलरेडी आपको पता है, लेकिन थोड़ा सा रिवीजन यहाँ पे हो जाएगा। तो सबसे पहले तो माई SQL ऑलरेडी इस तरीके से आता है, तो इसमें क्रिएट डेटाबेस स्कूल, स्कूल नाम का डेटाबेस हमने क्रिएट किया। तो ऑलरेडी एग्जिस्ट करता होगा तो ऑलरेडी एग्जिस्ट वहाँ पे आ जाएगा। एंड देन यूज़ स्कूल, यानी कि इस स्कूल को अब यूज़ भी करना है। तो सिंपल डेटाबेस हमारा बन गया और उसको हमने इनेबल भी कर दिया, एक्टिवेट भी कर दिया। अब इसमें हम काम कर सकते हैं। देन सबसे पहले इसको हम क्रिएट कर लेते हैं नॉर्मली। तो ये तो आपको ऑलरेडी पता है वैसे, क्रिएट टेबल क्लास ट्वेल्थ, देन आपका ब्रैकेट स्टार्ट या पैरेंथेसिस स्टार्ट। सबसे पहले नेम जो कि आपका होगा करेक्टर टाइप, मान लेते हैं 25 करेक्टर इसमें होंगे, कॉमा, देन आपका रोल नंबर, रोल नंबर होगा integer type, then again comma, आप चाहें तो नीचे लिखें, आगे भी आप कंटिन्यू कर सकते हैं। फॉर एग्जांपल मार्क्स, मार्क्स आपके होंगे integer type, then comma, next है आपका ग्रेड, तो ग्रेड एंड ग्रेड में हमारा यहाँ पे आ जाएगा character type, then finally close and ये क्लोज। तो सिंपल है, आपको कॉमा यहाँ पे देखना है कि हर एक वैल्यू देने के बाद हर एक कॉलम को पूरा आपने यहाँ पे डिफाइन करना है, then comma, then define, then comma, then define comma and define, last आपका है तो ब्रैकेट क्लोज। अब सबसे पहले आप इससे तो आपका ये बन तो जाएगा, अगर आपको देखना है कि ये किस तरीके से बना है तो डिस्क्राइब कमांड आप यहाँ पे यूज़ कर सकते हैं, डिस्क्राइब कीवर्ड आप यूज़ कर सकते हैं। फॉर एग्जाम्पल अगर मैं लिखता हूँ डिस्क्राइब, और कोई भी चेंज अगर अभी अभी हम करते हैं, उसके बाद अगर आप डिस्क्राइब इसको करते हैं तो सिंपली आपको मिल जाएगा कि क्या-क्या चेंज हमने टेबल में किया है। तो डिस्क्राइब आप लिखें एंड देन आप लिखें टेबल का नाम यानी कि क्लास ट्वेल्थ। तो डिस्क्राइब क्लास ट्वेल्थ लिखने से सिंपली क्या होगा, टेबुलर फॉर्म में सबसे पहले आपको फील्ड वहाँ पे नजर आएगा, फील्ड के बाद आपको टाइप वहाँ पे मिलेगा, किस टाइप का डेटा है, देन नल वैल्यू है कि नहीं है। अगेन आपका की है, ये प्राइमरी की है या यूनिक वैल्यू है, ये सब आएगा। देन डिफ़ॉल्ट इसमें अगर कोई वैल्यू है तो ये दिखाता है, कोई एक्स्ट्रा इसमें पैरामीटर दिए हैं तो ये भी दिखाता है। तो सिंपली इस तरीके से आपका एक टेबल डिस्क्राइब होती है, डिस्क्रिप्शन उसका मिलता है। फॉर एग्जांपल सबसे पहले नेम है, तो फील्ड का नेम है नेम, टाइप है इसका करेक्टर जिसमें कि 25 अभी फ़िलहाल हैं, 25 भी है, ओके। देन आपका ये इसमें नल वैल्यू आ सकती है, अभी हमने नॉट नल नहीं लिखा है तो बिल्कुल आ सकती है, यस। ये कोई की है, की तो नहीं है जी। अगर प्राइमरी की बनाते तो पी आर आई यहाँ पे होता, यूनिक यहाँ पे लिखते तो यू एन आई यूनिक यहाँ पे आता, और डिफ़ॉल्ट भी इसमें फ़िलहाल कुछ भी नहीं है, यानी कि डिफ़ॉल्ट नल यहाँ पे आएगा या डैश यहाँ पे आएगा, एंड एक्स्ट्रा में भी फ़िलहाल कुछ भी नहीं है। तो इस तरीके से वैसे ही नेक्स्ट आपका रोल नंबर है, तो फील्ड आपका रोल नंबर एंड इसमें इंटीजर टाइप है, मेनली साइज भी इसका दिखाता है 11, एंड इसमें नल हो सकता है, बिल्कुल हो सकता है, यस। ये फ़िलहाल की भी नहीं है एंड डिफ़ॉल्ट इसमें नल है। और अगर आप डिफ़ॉल्ट देना चाहें, फॉर एग्जांपल ग्रेड में अगर हम यहाँ पे डिफ़ॉल्ट कर देते हैं, डिफ़ॉल्ट हमने कह दिया कि डी ग्रेड आएगा एंड देन आपका टेबल यहाँ पे कंप्लीट होगी। तो जब डिफ़ॉल्ट की बारी आएगी तो डिफ़ॉल्ट में आपको ई लिखा हुआ नजर आएगा, यानी कि ये सिंपली टेबल को आपका यहाँ पे डिस्क्राइब करने के लिए है, डिस्क्राइब कीवर्ड जो है, तो इसकी मदद से आप टेबल को डिस्क्राइब कर सकते हैं। तो अब इसमें एक एक करके हम चेंज करते हैं। सबसे पहले हम इसमें अगर हमने ऑलरेडी एग्जिस्ट इसको क्रिएट कर लिया है, देन इसमें एक नया कॉलम अगर ऐड करना है तो उसके लिए हम क्या करेंगे, तो simply adding, adding new column. अगर एक नया कॉलम हमने इसमें ऐड करना हो तो सिंपली हम यूज़ करते हैं ऑल्टर कमांड को। तो अब मैं सिंटैक्स यहाँ पे नहीं लिख रहा हूँ, डायरेक्टली एग्जांपल से आपको समझना है। तो ऑल्टर मैंने लिखा ऑल्टर टेबल क्लास ट्वेल्थ, तो क्लास ट्वेल्थ को हमने ऑल्टर करना है और इसमें हमने नया नया यहाँ पे ऐड करना है। तो सिंपली हम इसमें लिख देंगे ऐड। अब मान लेते हैं इसमें ग्रेड है और इसमें हमने रैंक फॉर एग्जांपल स्टूडेंट्स की यहाँ पे देनी है, तो ऐड हमने कर लिया रैंक एंड साथ में इसका डेटा टाइप होगा इंटीजर टाइप। तो इससे क्या होगा, आपका एक नया कॉलम यहाँ पे ऐड होगा, जिसका अगर एग्जाम में इसका सिंटेक्स लिखना आता है, इससे तो सिंपली आपका रैंक ऐड होगा। सिंटेक्स लिखना आता है कि आपने नई कॉलम का सिंटेक्स लिखना है, मतलब ऑल्टर उसे करना है ऑलरेडी एग्जिस्टिंग में, तो आप क्या करेंगे, आप सिंपली लिख देंगे ऑल्टर टेबल, देन यहाँ पे आप लिख दें टेबल नेम, देन ऐड यहाँ पे आएगा, देन आपका कॉलम नेम एंड उसका जो डेटा टाइप है या डिफॉल्ट वैल्यू भी है वो भी आप दे सकते हैं। तो सिंपल सा है। नेक्स्ट आप चाहें तो ऐड की मदद से इसमें जो इसकी प्राइमरी की है वो भी आप यहाँ पे दे सकते हैं। फॉर एग्जांपल अभी मैंने प्राइमरी की यहाँ पे सेट नहीं करी है तो आप वो भी दे सकते हैं। तो for example alter table class twelfth add हमने इसमें क्या करना है, प्राइमरी की ऐड करनी है जी। तो प्राइमरी की हमने ऐड करी और कौन से कॉलम को हमने बनाना है, मान लेते हैं रोल नंबर को, तो ब्रैकेट के अंदर आपका आ जाएगा रोल नंबर, तो सेमी कॉलन। तो सिंपली न केवल कॉलम, हम प्राइमरी की भी इससे ऐड कर सकते हैं।
तो प्राइमरी की भी हमने ऐड कर दिया। तो ये तो हो गया अगर हमको ऐड अप करना है। मान लीजिए हमको अगर नेम चेंज करना है, मान लीजिए हमने ग्रेड को यहाँ पे ग्रेड न्यू करना है, ग्रेड न्यू अगर हमने करना है तो हम क्या करेंगे, सिंपल, तो इसमें मैं लिख देता हूँ changing, changing column name, column का नेम अगर हमने चेंज करना है तो इसके लिए हम चेंज यहाँ पे कीवर्ड यूज़ करते हैं। तो ऑल्टर, तो ऑल्टर तो आपका सेम है, ऑल्टर कमांड मेनली यहाँ पे हम डिस्कस ही आज ऑल्टर को कर रहे हैं, तो ऑल्टर को हम यहाँ पे डिस्कस कर रहे हैं मेनली आपका डीडीएल में, यानी कि ऑल्ट्रेशन का काम, चेंज करने का काम। तो ऑल्टर टेबल, देन टेबल का नेम यानी कि क्लास ट्वेल्थ, इसमें हमको चेंज करना है तो हम लिखेंगे चेंज, देन आपका ग्रेड यानी कि ओल्ड नेम जो है कॉलम का, then new name, grade new, and simply इसका डेटा टाइप जो कि आपका ग्रेड है करेक्टर का। तो सिंपली इससे आपका एक नया यहाँ पे आ जाएगा, नया तो नहीं आएगा, अब ये आपका इस कॉलम का नेम हो गया ग्रेड न्यू। तो सिंपल है। अब मान लीजिए अगर आपने यहाँ पे नेम चेंज नहीं करना, साथ में आपने यहाँ पे अभी तो आप नेम भी चेंज कर सकते हैं, साथ में इसका जो डेटा टाइप है वो भी चेंज कर सकते हैं। लेकिन अगर केवल आपने यहाँ पे इसका जो यहाँ पे डेटा टाइप है वो चेंज करना हो, नेम आपने सेम रखना है, क्योंकि काफ़ी बार हो सकता है फॉर एग्जांपल हमसे कहा गया कि 25 जो है कम है, नेम थोड़ा बड़े हो सकते हैं, 30 के हो सकते हैं, तो इसके लिए हम क्या करेंगे, मॉडिफाई कीवर्ड को यूज़ करते हैं। तो चेंजिंग डेटा टाइप, तो डेटा टाइप को अगर चेंज करेंगे तो सिंपली आप इसमें लिखें ऑल्टर टेबल, ये तो सेम आपका आएगा, ऑल्टर टेबल, टेबल नेम तो सब में सेम है, ऑल्टर टेबल क्लास ट्वेल्थ, तो मॉडिफाई, मॉडिफाई हमें करना है सिंपली किसको मॉडिफाई हमें करना है, मान लेते हैं नेम कोई और हमें 30 चाहिए, चलिए यही ले लेते हैं, मॉडिफाई नेम, तो इसका डेटा टाइप जो चेंज वाला है यानी कि करेक्टर, अब इसमें हो जाए 30। तो सिंपल, अभी तक 25 थे, अब 30 हैं। आप डिस्क्राइब करके इसको देख सकते हैं, जैसे आप कोई चेंज करते हैं आप डिस्क्राइब लिखें देन टेबल का नाम लिखें तो आपको सिंपली वहाँ पे चेंज नज़र आएगा। वैसे ही आप यहाँ पे अगर आपको कोई ड्रॉप करना है, प्राइमरी की आपको ड्रॉप करनी है या पूरा का पूरा कॉलम आपको ड्रॉप करना है या डिलीट करना है, तो आप कैसे कर सकते हैं, तो ड्रॉपिंग, ड्रॉप सिंपली प्राइमरी की भी चलिए हम ड्रॉप कर लेते हैं, लेकिन इसको रन करने से पहले एक बार आप डिस्क्राइब करके देख लीजिएगा कि प्राइमरी की जो हमने ऐड की है वो इसमें आई की नहीं। तो जैसे आप ये लिखते हैं स्टेटमेंट, देन आप डिस्क्राइब करके इसके बाद आप सिंपली लिख सकते हैं डिस्क्राइब क्लास ट्वेल्थ, तो प्राइमरी की आपको दिखेगी एंड फाइनली भी आप जब इसको ड्रॉप करेंगे फिर आपको नहीं दिखेगी। तो सिंपली ड्रॉप प्राइमरी की अगर हमने करनी हो या पूरा का पूरा कॉलम करना हो तो इसके लिए हम सिंपली ड्रॉप को यूज़ करते हैं, ड्रॉप कीवर्ड को। लेकिन ऑल्टर टेबल सबसे पहले तो सेम आएगा, तो ऑल्टर टेबल क्लास ट्वेल्थ, तो इसमें से सिंपली हमने क्या ड्रॉप करना है, ड्रॉप प्राइमरी की, प्राइमरी की। अब देखिए सब आपने लोअर केस में लिखना है, मैं यहाँ पे इंग्लिश में लिख रहा हूँ इसलिए कैपिटल है, लेकिन हर चीज़ आप ट्राई करें। वैसे तो ये केस सेंसिटिव नहीं है, दोनों में चलता है, लेकिन सिंपली आप कोई भी प्रोग्रामिंग करते हैं, ना केवल इसमें Python सी प्लस प्लस कोई भी हो, आप कोशिश करें मैक्सिमम टाइम आप लोअर केस ही लें वहाँ पे। तो alter table class twelfth drop primary key comma, और हमको दूसरा यहाँ पे कॉलम भी चलिए ड्रॉप करते हैं। हम यहाँ पे करते हैं आपका रैंक वाला जो कॉलम है इसको ड्रॉप करते हैं, लेकिन उससे पहले आप डिस्क्राइब करके देखिएगा कि रैंक वाला इसमें ऐड हुआ है कि नहीं। तो drop primary key then drop आपका रैंक, तो दोनों को हमने ड्रॉप कर दिया। तो सिंपली इसके बाद अगर आप डिस्क्राइब करते हैं, डिस्क्राइब क्लास ट्वेल्थ, तो फाइनली आपको जो टेबल मिलेगी, सेमीकॉलन आपने नहीं भूलना है यहाँ पे हर स्टेटमेंट के बाद। तो सिंपली आपको फील्ड यहाँ पे मिलेंगे name, roll number, marks, grade की जगह grade new and simply rank आपको नहीं मिलेगा। और प्राइमरी की वाले सेक्शन भी आपका एम्प्टी होगा, इसमें भी आपकी प्राइमरी की हमने ड्रॉप कर दी है। तो ये तो था कि अगर ऑलरेडी कोई टेबल एग्जिस्ट करती है उसी में चेंजेस करना है, ऑल्टरेशन का काम करना है, तो इस तरीके से करेंगे। अब अगर इसी टेबल से एक नई टेबल हमने क्रिएट करनी हो तो हम कैसे करते हैं, तो उसका सिंटेक्स मैं नहीं लिख रहा हूँ, डायरेक्टली एग्जाम्पल से। मान लीजिए ये टेबल है क्लास ट्वेल्थ और एक नई टेबल मुझे क्रिएट करनी है क्लास ट्वेल्थ न्यू करके, तो हम सिंपली इसको मैं डायरेक्टली यहाँ पे लिख रहा हूँ create table class twelfth new. तो ये टेबल हमने बनानी है, तो क्रिएट टेबल न्यू टेबल का नेम, अगर सिंटेक्स लिखना आता है तो create table and then then new table जो नेम है वो यहाँ पे आएगा। देन आता है as keyword, as bracket start and इसी के आगे आप कंटिन्यू कर सकते हैं। फिलहाल मैं नीचे लिख रहा हूँ। अब आपको सेलेक्ट करना है कौन कौन से कॉलम आपने यहाँ पे लेने हैं नई टेबल में। तो सेलेक्ट मैंने किया, मान लीजिए मुझे नेम चाहिए, मुझे रोल नंबर भी चाहिए, रोल नंबर चाहिए, और इसमें से रैंक तो हमने डिलीट कर दी, तो केवल ग्रेड या मार्क्स हम ले लेते हैं। चलिए ग्रेड न्यू या मार्क्स आप ले लीजिए, तो मार्क्स मैंने ले लिया। तो मान लीजिए इन तीन कॉलम की मदद से हमको करना है। तो सिंपली इसका सिंटेक्स क्या है, क्रिएट टेबल, नई टेबल का नाम, एज आपका पैरेंथेसिस स्टार्ट, देन सेलेक्ट। वैसे सेलेक्ट हम आगे पढ़ेंगे डीएमएल कमांड में, जब हम डेटा को बेस से डेटा को रिट्रीव करते हैं तब इसका ज़्यादा यूज़ होता है, लेकिन फिलहाल हम अभी भी सेलेक्ट कर रहे हैं, यानी कि टेबल से हम निकाल के ला रहे हैं जो एग्जिस्टिंग टेबल है। तो सेलेक्ट हमने किया नेम को, रोल नंबर को, मार्क्स को, तो comma name comma roll number comma marks from कौन सी टेबल से, क्लास ट्वेल्थ वाली टेबल से, then parenthesis close and semicolon. तो सिंपली इससे क्या होगा, एक नई टेबल आपकी क्रिएट हो जाएगी जिसमें यही आपके जो पैरामीटर्स हैं या पहले से कॉलम है ये आने वाले हैं जो हमने यहाँ पे सेलेक्ट किए हैं। तो सिंपल है। देन अगर आप इसको डिस्क्राइब करके देखते हैं, डिस्क्राइब अगर आप करेंगे क्लास ट्वेल्थ न्यू को, तो सिंपली आपको नई टेबल का डिस्क्रिप्शन इस फॉर्म में मिलता है। तो इसी के साथ जो हमारे डी डी एल कमांड्स हैं ये भी कंप्लीट होते हैं। तो उससे पहले स्क्रीनशॉट आप इसका ले सकते हैं नोट्स के लिए। तो आई होप आपने इसका स्क्रीनशॉट ले लिया होगा। तो इसी के साथ हमारी ये वीडियो भी कंप्लीट होती है, वीडियो नंबर 50। तो मैं मिलता हूँ आपसे अगली वीडियो में, वीडियो नंबर 51।